Hello students, I am Mayank and welcome back to our channel Agricultureuniverse. So आज हम बात करने वाले हैं BSc agriculture fifth semester fifth subject protected cultivation and secondary agriculture. इसमें हम देखेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिनकी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी रहती है आपके सेमेस्टर एग्जाम, यानी कि जो समय चल रहा है मिड टाइम एग्जाम, जो फोर्थ सेमेस्टर में बच्चे हैं इस बार फिफ्थ में आएंगे उनके लिए भी, एंड कंपिटेटिव लेवल का भी आपके क्वेश्चन सारे मिल जाएंगे। देखिए मेन वीडियो बनाने का ये हमारा पर्सपेक्टिव है। अभी जैसे मान लेते हैं इस वीडियो को दो स्टूडेंट देख रहे होंगे, एक तो वो जो प्रॉपर सिलेबस से पढ़ाई कर चुके होंगे, एक वो जो टोटल डिपेंडेंट होंगे हमारे पे कि भैया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दिए हैं, it means ये तैयार कर लेंगे और टॉप कर जाएंगे। तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है मेरे दोस्त। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बट उनके लिए जो सिलेबस से पढ़ाई कर चुके हैं, बस रिकैप करने के लिए इन चीज़ों को बेसिक सा, ताकि इनको एक बार आप रिकैप, रिकैप कर लेंगे तो जो क्वेश्चन आपको छूटे रहेंगे, जो क्वेश्चन आपका छूटा रहेगा, बेसिक्स क्वेश्चन है जिनकी ज़्यादा चांसेस रहती है हर बार आने की, वो सब यहाँ पे है। कुछ सिलेबस के क्वेश्चन है, कुछ आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, प्रॉपर इंक्लूडेड है, इनको आपको, अ, नहीं छोड़ना है, लेफ्ट नहीं करना है, अच्छे से उसको देख लीजिए। ओके, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Protected cultivation and secondary agriculture. Okay, first question है हमारा स्टूडेंट इसमें green house technology. Okay, green house technology बचपन से हम लोग जान रहे हैं भाई ग्रीन हाउस टेक्नोलॉजी क्या है। आप देखे होंगे कहीं जाते होंगे बाहर, प्रॉपर एक ग्रीन सा स्ट्रक्चर बना होता होगा, उसके अंदर ढेर सारे प्लांट ग्रो किए जाते हैं। वो क्या है, देखने में क्या लगता है ऐसा? असल में वो होता क्या है कि जो सूर्य की प्रकाश होती है वो उन पे पड़ती है, scattered of light of sun. उसके बाद वो अंदर एक वार्म टेम्परेचर क्रिएट करता है, एक ऑप्टिमल टेम्परेचर क्रिएट करता है, जिससे जो अंदर के प्लांट्स हैं वो प्रॉपर ग्रोथ होते हैं एक अनुकूलित वातावरण लेकर। ओके, तो इस, इसीलिए यूज किया जाता है ये आपका ग्रीन हाउस। ओके, इसी को कहते हैं हम ग्रीन हाउस टेक्नोलॉजी। सेकेंड है हमारा ग्रीन हाउस एंड टाइप्स। देखिए डिटेल्ड में नहीं बताएंगे हम, इन, आ, जितने भी टॉपिक्स हैं यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे आप उनको सर्च करके देख सकते हैं, या तो अगर वो आपको नहीं मिलेगा तो आप कमेंट करिएगा, मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, मेन ये क्वेश्चन बताने का मेरा बस इतना सा पर्सपेक्टिव है ताकि आप इसको रिकव-, रिकवर कर लीजिए, एंड थोड़ा-थोड़ा मैं डिफाइन कर ले रहा हूं ताकि आपको एनालिसिस मिल जाए कि नहीं मुझे किस तरीके से सर्च करना है और क्या पढ़ना है। ओके, सेकंड आपका ग्रीन हाउस जो कि मैं बता चुका हूं, टाइप्स आप देख लीजिएगा, ढेर सारे टाइप्स हैं, क्लासिफिकेशन भी जरूरी है, वो भी आप देख लीजिएगा, classification of green house. Okay, next हमारा क्वेश्चन है student green house equipments. Okay, ग्रीन हाउस इक्विपमेंट्स यानी कि जो ग्रीन हाउस है उसमें कौन-कौन से इक्विपमेंट्स का हम लोग यूज करते हैं। इसमें हम लोग आपका heating system, cooling system, irrigation system, lighting वगैरह यूज करते हैं और ढेर सारे आपके ऐसे टूल्स हैं जो हम लोग यूज करते हैं कहाँ, ग्रीन हाउस के अंदर। ओके, ये चीज इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा आप। नेक्स्ट हमारा irrigation system used in green house, most important question है, डबल टिक कर दे रहा हूं। Okay, irrigation system used in green house. देखिए इरिगेशन सिस्टम यानी कि सिंचाई प्रणाली। ओके, सिंचाई कैसे किया जाता है, आपका जो इरिगेशन है वो कैसे किया जाता है ग्रीन हाउस में। बेसिकली इनके थ्री जो आपके मेथड होते हैं। पहला तो हो गया आपका, आ, थ्रू आपका ड्री, ड्रिप इरिगेशन, सेकेंड हो गया स्प्रिंकलर, थर्ड हो गया आपका मिस्ट। ओके, लेकिन अगर, आ, लास्ट ईयर क्या हुआ था कि इसमें से क्वेश्चन आया था आपका irrigation, uh, define one irrigation system of green house, ऐसे कुछ क्वेश्चन आया था, तो वहां पर ड्रिप इरिगेशन का लिखना था क्योंकि जो ड्रिप इरिगेशन होता है वो बहुत रेयर होता है। एंड आपका ये जो है ग्रीन हाउस, इसमें जो इरिगेशन सिस्टम होता है वो डिपेंड करता है उसके स्ट्रक्चर पे, लोकेलिटीज पे, कहाँ किस लोकेशन में है, कैसा स्ट्रक्चर है और कैसा प्लांट है, कैसी नीड है उसको इरिगेशन कराने की। ओके, तो ये चीज आप देख लीजिएगा, irrigation system used in green house. Next है डिफाइन वेंटिलेशन। वेंटिलेशन क्या होता है सब लोग जानते हैं यार, वेंटिलेशन बहुत जरूरी है। जैसे कि हमारा रूम हो गया प्रॉपर, इसमें दो रोशनदान है, तो उसका क्या है काम कि एक्सेस ऑफ जो हीट है उसको निकाल देगा बाहर। ओके, यानी कि प्रॉपर आपका जो रूम टेम्परेचर उसको मेंटेन किए रहेगा, कहीं ना कहीं उसके लिए हेल्प करेगा ताकि आ, और ये चीज़ आपका ग्रीन हाउस में लगा रहता है, प्रॉपर एक शेप दिया रहता है, दिया जाता है वेंटिलेशन के लिए, ताकि जो एक्सेस ऑफ हीट है वो बाहर निकल सके और जो टेम्परेचर है वो टेम्परेचर है उसको मेंटेन किया जा सके। ओके, तो ये हो गया वेंटिलेशन। नेक्स्ट हमारा advantage of using green house. Green house use करने का क्या लाभ है? बहुत सारे लाभ हैं भाई। ग्रीन हाउस हम इसीलिए कह रहे हैं ना कि हम लोग ऑप्टिमम टेम्परेचर मिल सके, डिजीज ना लगे, पेस्ट ना लगे, कोई ऐसे जो एक्टिविटी है हार, हार्नेस कंडीशन में भी जो हमारे प्लांट है वो सर्वाइव कर सकें, इसलिए हम लोग प्रॉपर क्या करते हैं, ग्रीन हाउस का इस्तेमाल करते हैं। That's clear. नेक्स्ट हमारा list of material handling equipments. कौन कौन से ऐसे आपके हैंडलिंग इक्विपमेंट हैं जिसका उपयोग, जिसका प्रयोग करते हैं हम लोग मटेरियल वगैरह from one location to another transporting के लिए। तो आपका इसमें हो जाता है कन्वेयर हो गया, फॉक वगैरह हो गया, एंड आपका इसमें लिफ्टिंग भी हो जाता है, और बहुत सारे ऐसे इक्विपमेंट आते हैं जिसका इस्तेमाल किया जाता है आपका बेसिकली ग्रीन हाउस में। ग्रीन हाउस आप ऐसे लोकल में देखेंगे तो छोटा मोटा आपको मुश्किल से थोड़े में दिख जाएगा, बट अब ब्रॉड लेवल पे देखोगे ना तो बीघे बीघे में ग्रीन हाउस बनाया है, वहां पर लोग बड़ा बड़ा मतलब कि प्लांटेशन हो रहे हैं, उसमें सीडलिंग हो रही है, तो उसमें इक्विपमेंट्स का इस्तेमाल किया जाता है। ओके, नेक्स्ट हमारा write about various growing media used in green house cultivation, ये आपको देख लेना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, यहाँ पर बताना है कि कौन कौन से वेरियस ग्रोइंग मीडिया है जो कि इस्तेमाल किए जाते हैं आपके कल्टीवेशन में, ग्रीन हाउस कल्टीवेशन में। दैट्स क्लियर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा student, what is green house dryer, जिसे हम सोलर ड्रायर भी कहते हैं। ओके, क्या है ग्रीन हाउस ड्रायर, क्या है सोलर ड्रायर का मेन क्या काम है? सोलर ड्रायर नाम से पता चल रहा है, ड्रायर यानी कि सुखाने वाला, जो लोग वो यूज करते हैं ना ड्रायर वगैरह, वो बाल वाल सुखाने के लिए, ऐसा ही कुछ। तो यहाँ पर बाल सुखाने के लिए नहीं भाई, यहाँ पर जो सोलर ड्रायर है इसका यूज किया जाता है आपका फ्रूट्स वगैरह सुखाने के लिए, ग्रेन को सुखाने के लिए। ओके, जो आप ड्राई फ्रूट्स खाते हैं वो एक तरीके का सोलर ड्राइंग के ही प्रोसीजर होता है, मतलब कि और उसमें ढेर सारे मेथड्स होते हैं, उस तरीके का उनको सुखाया जाता है ऑप्टिमम टेम्परेचर देके, ताकि जो है हल्की फुल्की जो मॉइस्चर है वो भी खत्म हो जाए और प्रॉपर वो रहे, मतलब, अ, वो, अ, मेंटेन रहे एक तरीके से, मतलब अच्छे क्रिएटिविटी के लिए हम लोग सोलर ड्रायर का यूज करते हैं, यानी ग्रीन हाउस ड्रायर का यूज करते हैं। नेक्स्ट हमारा how many types of solar dryer, इसमें ढेर सारे आपके टाइप्स हम देख लीजिएगा। सोलर ड्रायर में आपके डायरेक्ट सोलर ड्रायर हैं, इनडायरेक्ट हैं और ढेर सारे इसमें आते हैं। ओके, इसको आप अच्छे से रिकैप कर लीजिएगा वीडियो को। What is the process of making solar dryer, ये आपको प्रॉपर देखना होगा क्योंकि प्रोसेस मैं नहीं बता पाऊंगा, ऐसे बता दूंगा। स्टार्टिंग में आप सिलेक्शन करेंगे, मटेरियल यूज करेंगे, क्या-क्या चीज इन्वॉल्व करेंगे, और मतलब कि सोलर ड्रायर बनाने का क्या प्रोसीजर है, क्या प्रोसेस है, ये आपको प्रॉपर बताना होगा। ओके, तो इसको आप देख लीजिएगा, आपको आंसर मिल जाता है क्रोम पे तो ठीक है, नहीं कमेंट कर दीजिएगा। प्रॉपर मैं एक एक पीडीएफ सेंड कर दूंगा, एक बार में तो नहीं सेंड कर पाऊंगा सारा, बट जो भी आपको पीडीएफ नीड होगा वो मैं आपको सेंड कर दूंगा। Okay, importance of solar dryer. Okay, अब यहाँ पे बताना है इंपॉर्टेंस क्या है सोलर ड्रायर का। तो जैसे कि मैं बता दिया हूँ कि सोलर ड्रायर किस लिए यूज करते हैं, ताकि फ्रूट्स वगैरह ड्राई हो, ऑप्टिमम टेम्परेचर मिले, और क्या मतलब कि क्या महत्व है इसका। देखो पहली बात तो आपका इकोनॉमिक फ्रेंडली होता है, हमारे जो इन्वायरमेंट को हार्म नहीं करता ये। ओके, दूसरा ये है कि इनकम भी इससे जनरेट होती है, लेबर कॉस्ट भी आपका ये घटाता है। ओके, तो ये सब आप इनके क्या है, इंपॉर्टेंस है, महत्व है। नेक्स्ट हो गया describe the factor affecting the efficiency of drying operation. वो कौन-कौन से फैक्टर हैं जो अफेक्ट करते हैं ड्राइंग ऑपरेशन में, यानी कि जब सुखाते हैं हम किसी चीज को बाय सोलर ड्रायर, तो कौन-कौन से ऐसे फैक्टर जो अफेक्ट करते हैं। तो आपका वेंटिलेशन हो गया अगर प्रॉपर नहीं है तो, ओरिएंटेशन हो गया, एंड आपके जितने भी अंदर इक्विपमेंट्स यूज किए जाते हैं अगर वो परफेक्ट नहीं है, कहीं ना कहीं इम्परफेक्ट है, सही तरीके से वो काम नहीं कर रहे हैं, तो वो क्या करेंगे, अफेक्ट करेंगे। ओके, वो क्या करेंगे, वो फैक्टर आपके अफेक्ट करेंगे ड्राइंग ऑपरेशन को। दैट्स क्लियर।
चलिए लास्ट का कुछ शॉर्ट नोट में देख लेते हैं। वेरी शॉर्ट में सब क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार। वेरी इस बार का देखिए काशी विद्यापीठ का जो पेपर पैटर्न है बहुत सही है, दो घंटे का है, प्रॉपर हो जा, हो भी जा रहा है। थोड़ा सा टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप पाँच मिनट दस मिनट ऐसे सोचने में लगा देते हो तो भाई समझ लो कि आपका लॉस होना है। तो प्रॉपर आपको पहले से जो भी सेक्शन लिखना है, सेक्शन ए बी पहले से इनपुट वगैरह करके, मतलब प्रॉपर एकदम टाइम दो घंटे का ले लेना है क्वेश्चन को लिखने के लिए। एंड वहाँ पर आपको सीक्वेंस करते हैं तो भी ठीक, नहीं करते हैं तो भी ठीक, प्रॉपर आपको टाइमिंग देना है पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए। एंड वेरी शॉर्ट वाले जो क्वेश्चन है ये बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि आ, मैं ऐसा मतलब कि एनालिसिस किया हूँ कि जो क्वेश्चन किए जा रहे हैं इस बार थोड़ा आउट ऑफ सिलेबस भी हो जा रहे हैं, मीन्स सब टॉपिक से भी कुछ क्वेश्चन आ जा रहे हैं। आउट ऑफ सिलेबस नहीं कह सकते हैं, बट उसको सब टॉपिक का कह सकते हैं जो हमारे मतलब कैसे सिलेबस या सीरीज में देखने को नहीं मिलेगा। तो ये सब आप अच्छे से देख लीजिएगा। सो फर्स्ट पॉइंट हमारा डीप बेड ड्रायर, नाम से पता चल रहा है deep bed. Okay, deep bed dryer क्या है? ड्रायर क्या है? ड्रायर यानी कि सुखाने का कोई प्रोसीजर होगा, कोई प्रोसेस होगा। तो डीप बेड ड्रायर क्या है? इसमें होता क्या है कि आपका प्रॉपर हम लोग इसमें एक प्रेशर से हवा देते हैं, उसको ऑप्टिमम टेम्परेचर देते हैं। Okay, high temperature, high temperature देते हैं, कूलिंग सिस्टम होता है जिसकी वजह से जो फ्रूट्स वगैरह हैं उनको सुखाया जाता है ताकि अच्छे से वो मतलब सर्वाइवल रहें। ओके, फ्लैट बेड ड्रायर में क्या है, आप गांव वगैरह में आप देखे होंगे जो गेहूं वगैरह लोग फैलाते हैं ऐसे मतलब प्रॉपर धूप वूप में, तो वो क्या, क्या, क्या हो गया आपका फ्लैट, फ्लैट बेड ड्रायर हो गया। ओके, बेड का यानी कि मतलब कि बेड प्रॉपर हो गया, फ्लैट यानी कि आपका समतल चपटा हो गया, और उस पर हम लोग जो ड्राई फ्रूट्स वगैरह मतलब कि आपके जो फ्रूट्स हैं या ग्रेन है उसको हम लोग क्या कर रहे हैं प्रॉपर, प्रॉपर बिछा दे रहे हैं ताकि सनलाइट के कॉन्टेक्ट में आए, उसके बाद वो सूख जाए। ओके, तो यही है। लास्ट है हमारा रीसर्कुलेटरी ड्रायर। अब ये क्या है भाई, ये ऐसा ड्रायर है जो आपका काम करता है एक्सेस ऑफ हीट को, सॉरी एक्सेस ऑफ मॉइस्चर को हटाने के लिए, जो ज़्यादा नमी है उसको हटाने के लिए इस ड्रायर का यूज किया जाता है। जैसे कि हमारे ग्रीन हाउस में आ, हम कोई ऐसा कुछ काम कर रहे हैं, कोई आ, सोलर ड्रायर का हेल्प ले रहे हैं किसी चीज़ को सुखाने के लिए, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा मॉइस्चर है, तो हम इस ड्रायर का यूज करेंगे सर्कुलेटरी आपका रिसर्कुलेटरी ड्रायर का, जिससे ज़्यादा जो वहाँ पे मॉइस्चरनेस होगा वो भी क्या करेगा, उसको हटा देगा। ओके सो स्टूडेंट, इसी के साथ आज का वीडियो हमारा कंप्लीट होता है। होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सब एक एक भाई खास हैं, क्योंकि यही क्वेश्चन है जो काफ़ी लोग होते हैं वो इग्नोर कर देते हैं कि भाई ये क्वेश्चन बेसिक है यार, ये तो नहीं पूछेगा। लेकिन आप हिस्ट्री देख लो काशी विद्यापीठ के जितने भी क्वेश्चन आए सब बेसिक्स क्वेश्चन है, और बहुत लोग वहां पे जाने के बाद कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार ये वाला क्यों नहीं पढ़े। तो कॉमन से क्वेश्चन है, एक बार जरूर इसको रिकैप कर लीजिएगा, आप देख लीजिएगा, छोड़िएगा मत कुछ भी। और अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई क्वेश्चन मैंने छोड़ दिया है, नहीं बताया हूँ यहाँ पे, तो भाई उसके लिए मैं सॉरी, बट अगर आप कर सकते हो तो इतना करना कि कमेंट में उसको टाइप कर देना, मीन्स कमेंट कर देना, ताकि होगा क्या कि अगर अनदर बच्चे आते हैं तो वहाँ पे कमेंट सेक्शन में जाएंगे और देखेंगे तो उस क्वेश्चन को जरूर वो पढ़ेंगे और कहीं ना कहीं उनको हेल्प, उनको भी हेल्प मिलेगी। ओके, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।